दोस्तों, प्याज का इस्तेमाल अमूमन हर घर में होता है। खाने में प्याज का तड़का लगाने से खाने का स्वाद दोगुना हो जाता है। वहीं कुछ लोग इसे सलाद के तौर पर कच्चा खाना भी पसंद करते हैं। प्याज न केवल खाने का स्वाद बढ़ाता है, बल्कि ये हमारे स्वास्थ्य के लिए भी फ़ायदेमंद है। इसमें काफ़ी मात्रा में विटामिन, मिनरल और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। हालांकि किसी भी चीज़ का अधिक सेवन करने से नुकसान हो सकता है। इसी तरह कच्चे प्याज का अधिक सेवन करने से भी शरीर को नुकसान हो सकता है। आज की वीडियो में हम आपको कच्ची pyaj khane ke fayde aur nuksan बताने वाले हैं। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। पाचन संबंधी समस्या होने पर कच्चे प्याज का सेवन काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है, क्योंकि अगर आप कच्चे प्याज का सेवन करते हैं तो इससे पाचन तंत्र मजबूत होता है। साथ ही कच्चे प्याज का सेवन पेट को स्वस्थ रखने में भी मददगार साबित होता है। जिन लोगों की इम्यूनिटी कमज़ोर होती है वो आसानी से किसी भी बीमारी की चपेट में आ सकते हैं, लेकिन अगर आप रोज़ाना सलाद के रूप में कच्चे प्याज का सेवन करते हैं तो इससे इम्यूनिटी मजबूत होती है, जिससे आप वायरस और बैक्टीरिया की चपेट में आने से बच सकते हैं। डायबिटीज़ के मरीज़ों को अपने खान-पान का विशेष ध्यान रखना पड़ता है, इसीलिए ऐसे में अगर डायबिटीज़ के मरीज़ कच्चे प्याज का सेवन करते हैं तो यह फ़ायदेमंद साबित होता है, क्योंकि इसका सेवन करने से ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल रहता है। शरीर में आयरन की कमी के कारण खून की कमी हो सकती है, लेकिन अगर आप अपनी डाइट में कच्चे प्याज को शामिल करते हैं तो इससे शरीर में आयरन की कमी नहीं होती है, क्योंकि कच्चे प्याज में आयरन की भरपूर मात्रा पाई जाती है। पाइल्स की शिकायत होने पर कच्चे प्याज का सेवन लाभदायक साबित होता है। पाइल्स के मरीज़ कच्चे प्याज का सेवन करते हैं तो इससे पाइल्स की बीमारी में काफ़ी हद तक आराम मिलता है। शरीर में बढ़ते कोलेस्ट्रॉल की वजह से हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है, लेकिन अगर आप नियमित रूप से सलाद के रूप में कच्चे प्याज का सेवन करते हैं तो इससे शरीर में बढ़ते बैड कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम होती है, जिससे दिल संबंधी बीमारी का खतरा भी कम होता है। प्याज में कैल्शियम की अच्छी मात्रा पाई जाती है, इसलिए अगर आप कच्चे प्याज का सेवन करते हैं तो इससे हड्डियां मजबूत होती हैं, जिससे हड्डियों संबंधी बीमारी का खतरा भी कम हो जाता है। कैंसर एक जानलेवा बीमारी है, इसलिए इसके रोकथाम के लिए अगर आप कच्चे प्याज का सेवन करते हैं तो इससे शरीर में कैंसर जैसी बीमारियों का जोखिम कम हो जाता है। यदि आप अत्यधिक मात्रा में प्याज का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर को क्या नुकसान हो सकते हैं, आइए जान लेते हैं। जिन लोगों का ब्लड शुगर लेवल लो रहता है उन्हें अधिक मात्रा में कच्चे प्याज का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे ब्लड शुगर लेवल और भी कम हो सकता है। अगर आप प्रेग्नेंट हैं या ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं तो आपको अधिक मात्रा में कच्चे प्याज का सेवन नहीं करना चाहिए।
ज़रूरत से ज़्यादा कच्चे प्याज का सेवन करने से पेट संबंधी समस्याएं हो सकती हैं, क्योंकि प्याज में फाइबर की मात्रा अधिक होती है। प्याज में पोटेशियम होता है जो शरीर में जाकर कार्डियो लीवर सिस्टम को क्षति पहुंचाता है। भोजन के साथ ज़्यादा कच्चा प्याज खाने से सीने में जलन हो सकती है। अगर आप कच्ची प्याज का अधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो आपके मुंह से बदबू आ सकती है। इससे बात करने से सामने वाले व्यक्ति को काफ़ी परेशानी होती है और मुंह की दुर्गंध की वजह से व्यक्ति को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ सकता है।